नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश चंद्र अटवाल पेश हूँ आप लोगों के सामने उत्तराखंड वन दरोगा को के एग्ज़ाम की तैयारी को लेकर के कुछ वीडियोस जो हम लेके आने वाले थे, उसका पहला पार्ट है। आ, तो जैसे कि आपको पता होगा उत्तराखंड वन दरोगा में पूरा साइंस का सिलेबस आएगा जो कि नाइन्थ और टेंथ क्लास से रिलेटेड रहेगा। कुछ उन्होंने एक सिलेबस ही दे रखा है जिसके बारे में पहले ही हमने डिटेल में डिस्कशन हो चुका है। तो हम अब आगे वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले जो अभी देश में या विश्व में एक महामारी जो फैल रही है उससे रिलेटेड मैं थोड़ा सा बात बताना चाहूँगा कि इस समय सभी लोग अपने जहाँ पर हैं, वो अपने अगर घर पर हैं या कहीं भी हैं वहीं रहें, वहाँ से बाहर ना निकलें कृपया। ऐसा नहीं है बहुत सारे लोग ये कर रहे हैं कि छुट्टियाँ पड़ रही हैं तो अपने अपने गाँव की तरफ को या जहाँ घर है वहाँ की तरफ जा रहे हैं। कृपया करके ऐसा ना करें, क्योंकि आप ट्रैवल करेंगे तो ये बीमारी फैलने के चांसेस ज़्यादा बढ़ेंगे। तो एक ही रिक्वेस्ट है, जो भी यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो भी यहाँ पर एडवाइजरी जारी की है उसको आप फॉलो करें। गवर्नमेंट जो भी है वो अपने देश के नागरिकों के लिए ही कर रही है, या जो भी संस्थाएँ हैं, पुलिस वाले, डॉक्टर सब हैं, तो सबका सहयोग करें और जहाँ हैं वहीं रहें, तब हम इस पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, तब इस बीमारी को रोका जा सकता है। तो अब मैं आगे शुरू करता हूँ। आज हमारा पहला टॉपिक है मैटर। यहाँ पर थोड़ा सा बाय मिस्टेक गलती से मैटर में जो लिख दिया गया है, मैटर का जो यहाँ पर हिंदी मीनिंग होता है वो होता है पदार्थ। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखना, मैटर का होता है पदार्थ। ये थोड़ा सा पीडीएफ में दिक्कत आ गई है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, <clears throat> एक और चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि यहाँ पर ज़्यादातर कंटेंट मेरा सारा जो इंग्लिश पर रहेगा, बट मैं उसे एक्सप्लेन भी करूँगा जो हिंदी में भी, ताकि जो भी बच्चे हिंदी वाले हैं उन्हें भी दिक्कत ना आए। बट थोड़ा कोऑपरेट करें, क्योंकि जो भी साइंस के बच्चे हैं तो सब इंग्लिश समझ सकते हैं, इतनी कोई टफ इंग्लिश रहेगी भी नहीं। और मैं लगभग लगभग कोशिश करूँगा कि जो भी चीज़ें उसको जो हिंदी में भी ट्रांसलेट करता हूँ। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। जो हमारा पहला यहाँ पर अब टॉपिक है वो है मैटर। मैटर मतलब होता है पदार्थ, मतलब कोई भी वो चीज़ जो स्थान घेरती है, जिसका कुछ ना कुछ मास होता है। Anything which occupies space and have mass are called matter. हमारे चारों ओर जो भी चीज़ आप देखते हैं वो आपका सबका सब मैटर के अंदर आता है। जैसे कि हम अब हमारी बॉडी के अंदर जितने भी पोषक तत्व हम ले रहे हैं, जितने पदार्थ हम ले रहे हैं, वो सब मैटर से मिलके बने हैं। जिन भी चीज़ों को हम डेली में यूज़ कर रहे हैं, भले पेन, पेंसिल, बर्तन या जो हमारा घर है, घर बनाने की सामग्री, हर एक चीज़ क्या है, मैटर से मिलके बनी है। हम खुद भी हैं, हमारे अंदर भी बहुत तरह के मैटर हैं, हम उनसे मिलके बने हुए हैं। तो हर एक चीज़ आप यहाँ समझ सकते हैं। एयर, स्टोन्स, फूड, एनिमल, जो मैंने एग्जाम्पल लिखे हैं।
मेरे हिसाब से आप जितने लोग हैं सबको समझ में आ रहा होगा कि मैटर किसे कहते हैं। सिंपल सी definition, exam point of view से इतना ज़्यादा नहीं पूछेगा मैटर किसे कहते हैं, सिर्फ इसलिए अब ये टॉपिक है तो मैंने समझाने के लिए एक दो एग्जाम्पल लिखे हैं। जो आगे है यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है state of matter. State of matter में अगर आप देखेंगे, वैसे तो मैटर की बहुत सी स्टेट हैं यहाँ पर डिफाइन हो चुकी हैं, बट जो हमारे सिलेबस में है उसके हिसाब से या जो भी नाइन्थ और टेंथ की बुक के हिसाब से हम पढ़ेंगे तो सिर्फ तीन स्टेट की बात करेंगे, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड का मतलब हो जाएगा ठोस, और लिक्विड का मतलब द्रव, और गैस तो गैस ही होता है। तो ठोस, द्रव और गैस तीन स्टेट हैं जिनके बारे में हमको यहाँ पर पढ़ना है। अब आप यहाँ पर सब चीज़ें समझ सकते हैं कि सॉलिड, लिक्विड और गैस किसे कहते हैं, और उसके अलावा प्लाज्मा भी होती है आपका, और, और भी स्टेट हैं, वो हिग्स बोसॉन भी हैं जो आगे आए थे, बोस पार्टिकल, बोस आइंस्टाइन, तो वो सब अभी हमने नहीं पढ़ना, सिर्फ आपको तीन स्टेट याद रखनी है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। अब सॉलिड, लिक्विड और गैस में जो आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चंस बनते हैं उसके हिसाब से मैंने तीनों को डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करी है और कोशिश करेंगे कि आपको समझ में आ जाए आराम से। एक एक पॉइंट को मैंने क्लियर करने की कोशिश करी है। जैसे कि अब आप यहाँ देखेंगे सॉलिड में क्या होता है, डेफिनेट शेप होता है। सॉलिड का डेफिनेट शेप होता है, मतलब जैसे कि एक एक पेंसिल है, पेंसिल का जो शेप है, पेंसिल अगर आपका अगर एक एक सीधी पेंसिल है, लंबी पेंसिल है, उसको आप अगर किसी भी एक बर्तन में, किसी भी कंटेनर में रखेंगे तो उसकी शेप नहीं बदलेगी। वो जिस शेप में, अगर आपकी घड़ी आप जो जो पहनते हैं वो अगर गोल आकार की है तो वो गोली आकार की रहेगी, भले उसको आप उसके बॉक्स में रखें, अपनी जेब में रखें, बैग में रखें, कहीं भी रखें। तो इसको बोलते हैं डेफिनेट शेप, मतलब आकार निश्चित होता है और आयतन भी निश्चित होता है। आयतन का मतलब कोई भी पदार्थ कितनी जगह घेर रहा है उसको आयतन कहते हैं। अगर आपकी पेन है, अगर आपकी जो, अगर घड़ी है, अगर आपकी अगर जो किताब है जितनी जगह वो एक जगह घेर रही है, आप उसको अगर, अगर किसी भी कंटेनर में रखेंगे वो उतनी ही जगह घेरेगी। बैग में रखेंगे तो वह जो आपकी बुक है वह उतनी ही जगह घेरेगी। अगर आप उसे टेबल में रखते हैं तब भी उतनी घेरेगी, बेड में रखेंगे तब भी उतनी घेरेगी। तो मतलब शेप और वॉल्यूम, आयतन और आकार दोनों निश्चित होता है ठोस का। अब हम आगे बढ़ते हैं, लिक्विड में क्या होता है। लिक्विड में अगर आप देखेंगे शेप फिक्स्ड नहीं होता है। मतलब आप समझिए, आप एक दूध का पैकेट खरीद के लाए दुकान से, तो वह दूध जैसा आपका पैकेट है उसके हिसाब से उसने शेप ले ली। उस दूध को आपने कोई आपके घर में बर्तन है उस पर डाला तो वह उस दूध ने उस बर्तन का आकार ले लिया, जैसा बर्तन का आकार है। उसी दूध को फिर आपने अपने गिलास में डाला तो जिस आकार का गिलास है, अगर आपका लंबा गिलास है, गोल टाइप का गिलास है, उसकी चौड़ाई ज़्यादा है, तो जिस भी आकार का बर्तन होगा उस तरह का वो शेप ले लेता है। तो इसका मतलब लिक्विड में आकार निश्चित नहीं होता, लेकिन वॉल्यूम तो फिक्स्ड होता है। वॉल्यूम का मतलब मैंने बोला कितनी जगह घेरता है।
अगर आप दुकान से दूध लेके आए वो एक लीटर था, तो अब आप उसे अगर किसी भी बर्तन में रखेंगे तो वो एक लीटर जगह ही घेरेगा। ऐसा नहीं है कि एक लीटर वहाँ से आप दूध लाए और यहाँ आपने एक कोई बोतल है आपके पास अगर पेप्सी वगैरह की या किसी भी कोल्ड ड्रिंक की जो आधे लीटर की, तो उसमें फिक्स आ जाएगा, नहीं आ पाएगा, क्योंकि आयतन फिक्स होता है, वॉल्यूम फिक्स्ड होता है किसी भी लिक्विड का। अब इसी में हम आगे बढ़ते हैं, गैस में क्या होता है, गैस में ना तो शेप फिक्स्ड होता है ना वॉल्यूम, मतलब आकार और आयतन दोनों ही अनिश्चित होता है। जैसे एक कोई बर्तन है उसमें, या एक कोई बॉटल है, उस बॉटल में आपने गैस भरी, अगर गैस आपकी अगर थोड़ा कम है, गैस कम होगी तो वह उस पूरे बॉटल में पूरी तरह से दूर दूर रह के रहेगी। अगर गैस की मात्रा ज़्यादा है तो गैस के कण आपस में एक दूसरे को प्रेस करते हैं, जैसे कि आपने सिलेंडर में देखा होगा, सिलेंडर में गैस के जो भी वहाँ पर कण होते हैं, पार्टिकल होते हैं, उन्हें पास पास ला करके दबाया जाता है, प्रेशर अप्लाई करके उन्हें पास लाया जाता है और लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करके रख दिया जाता है। मतलब गैस को आप जिस बर्तन में रखेंगे वह उस बर्तन का आकार लेगा और उसका वॉल्यूम भी फिक्स नहीं है, मतलब जितना बड़ा बर्तन यूज़ करेंगे गैस का वॉल्यूम उतना ही ज़्यादा होगा, मतलब उतनी ज़्यादा वो दूर दूर होगी, और जितना छोटा बर्तन होंगे तो गैस के कण एक दूसरे के पास पास आ जाएंगे तो वॉल्यूम भी उनका कम हो जाएगा। इसका मतलब गैस में शेप यानी कि आकार और वॉल्यूम यानी कि आयतन दोनों ही फिक्स्ड नहीं होता है। क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से। अब हम आगे देखेंगे तो जो <clears throat> यहाँ पर गैस है, आ, गैस में अगर हम यहाँ देखते हैं तो गैस में गैस जो है फ्लो करती हैं, लिक्विड भी फ्लो करते हैं, इसीलिए गैस और लिक्विड दोनों को एक साथ कहा जाता है फ्लूइड। ये ध्यान रखना, फ्लूइड कहते हैं इनको, बोलते हैं तरल, आप बोल सकते हैं जो बहने वाली चीज़ें होती हैं उनको ये फ्लूइड कहा जाता है इंग्लिश में, जो बह सकती हैं। तो गैस और लिक्विड दोनों ही बह सकती हैं, इसलिए गैस और लिक्विड दोनों को ही तरल कहा जाता है। सॉलिड फ्लो नहीं कर सकता है, मतलब आपने सॉलिड कहीं पर रखेंगे वो बहते हुए कहीं नहीं चला जाएगा। अब देखो सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ आ रही है वो आपने समझनी है कि सॉलिड जो होते हैं, एक, एक टर्म आती है इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस का मतलब अंतर आणविक दूरी। कोई भी पदार्थ आपको पता है, भले वो लिक्विड हो, सॉलिड हो, गैस हो, बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर के बना होता है। छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना है तो उन जो भी पदार्थ है उसमें दो जो कण होंगे उनके बीच की जो दूरी होती है उसको बोलते हैं अंतर आणविक दूरी, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। जैसे मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ, आगे मैंने बनाया भी है। जैसे ये एक कोई पदार्थ है जिसमें ये तीन कण मिलकर के बने, मान लिया मैंने, थोड़ा ये अभी वैसे नहीं बन रहा है, इसको मैं कोशिश करता हूँ बनाने की अच्छा सा।
<clears throat> चलो यहाँ पर करते हैं कोशिश इसको बनाने की। एक, दो और ये तीन, इस तरह से चार, ये बना दिया हमने, मान लिया। ये कोई भी आपका मैटर है, इसमें दो जो कण हैं, ये एक कण है मान लिया, ये दूसरा कण है, इनके बीच की जो ये दूरी है इसको बोलते हैं इंटरमोलिकुलर स्पेस। ये जो बीच में गैप दिख रहा है आपको इंटरमोलिकुलर स्पेस कहा जाता है। यहाँ अगर और बनाते जाएंगे तो हम इसी तरह से इंटरमोलिकुलर स्पेस बढ़ता जाएगा, तो इसे बोलते हैं इंटरमोलिकुलर स्पेस, अंतर आणविक दूरी। लेकिन अब क्या होता है, देखो यही आपने अंतर समझना है सॉलिड, लिक्विड और गैस में। सॉलिड में क्या होता है, पार्टिकल बहुत पास पास होते हैं। सॉलिड में पार्टिकल पास पास होंगे तो उनके बीच का जो डिस्टेंस था, जो इंटरमोलिकुलर स्पेस था, वो कम होता है। अब इसके सब का मीनिंग समझ जाना। अब एक ही साथ ये जो मैंने तीन प्रॉपर्टीज़ लिखी हैं, ये तीनों प्रॉपर्टी एक ही से लिंक्ड हैं कि पार्टिकल्स आर क्लोजली पैक्ड, मतलब इंटरमोलिकुलर स्पेस कम होता है, पास पास होते हैं। अगर कोई चीज़ पास पास है तो इसका मतलब क्या है, वो इनकम्प्रेसिबल होगा, मतलब उसको कंप्रेस करना बहुत मुश्किल है, उसको दबाना बहुत मुश्किल है। जैसे एक, एक कोई लकड़ी का टुकड़ा मैं दूं और मैं कहूं इसको आप दबा दो, तो आप नहीं दबा पाओगे, क्योंकि लकड़ी के टुकड़े में कण बहुत पास पास होते हैं, इसलिए उसको दबा पाना, उसको अपने अगर हाथ से मैं कहूँगा आप इसको तोड़ दो, नहीं आप उसको दबा पाएंगे। लेकिन गुब्बारा है, गुब्बारे को आप दबा सकते हैं आराम से, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर गैस भरी हुई है। पार्टिकल्स आर क्लोजली पैक्ड मतलब इंटरमोलिकुलर स्पेस बहुत कम होता है, तो इसलिए इनकम्प्रेसिबल होते हैं। सॉलिड जो होते हैं वो इनकम्प्रेसिबल या फिर बहुत ही कम कंप्रेसिबल होते हैं। कुछ कुछ चीज़ें में आप उन्हें जो कंप्रेस कर सकते हैं या स्ट्रेच भी कर सकते हैं, खींच भी सकते हैं। जैसे रबर होता है, रबड़ को आप खींच सकते हैं ना अगर फोर्स लगाएंगे, बट जैसे फोर्स रिलीज़ करेंगे वो वापस से अपनी स्टेट में आ जाएगा। तो ये दो चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आई होंगी कि इनकम्प्रेसिबल का मतलब क्या होता है, कंप्रेस नहीं किया जा सकता अगर पार्टिकल्स पास पास है। पार्टिकल पास पास होंगे तो कंप्रेस करना बहुत ही टफ है, और अगर उसको अगर कंप्रेस नहीं कर सकते मतलब उसकी रिजिडिटी ज़्यादा होती है। अब यहाँ रिजिड वर्ड समझना है हिंदी में, अगर आप मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, रिजिड का मतलब अपनी अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करने को रिजिडिटी कहा जाता है। मतलब सॉलिड अपनी अवस्था में परिवर्तन का बहुत विरोध करते हैं, मतलब उनकी अवस्था को परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। जैसे कि मैं अभी बताया था लकड़ी है, लकड़ी के टुकड़े को मैं कहूँगा अगर आप उसकी जो अवस्था परिवर्तन कर दो तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसकी रिजिडिटी यानी कि जो आपने न्यूटन्स का पहला लॉ पढ़ा होगा, अपनी अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया वाला, जड़त्व वाला, उसी से आप इसको रिलेटेड समझ सकते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। तो सॉलिड जो है वो रिजिड ज़्यादा होते हैं। अब एज कंपेयर टू अगर लिक्विड में आएंगे तो लिक्विड के पार्टिकल्स लूजली पैक्ड होते हैं एज कंपेयर टू सॉलिड, यानी कि ठोस की तुलना में लिक्विड की अंतर आणविक दूरी ज़्यादा होती है, तो इसका मतलब ये थोड़ा कंप्रेसिबल होंगे, यानी कि सॉलिड से ज़्यादा कंप्रेसिबल होंगे। अगर कंप्रेसिबल ज़्यादा है मतलब इनको कंप्रेस किया जा सकता है, मतलब इनकी स्थिति में परिवर्तन किया जा सकता है, तो इसका मतलब रिजिडिटी कम होगी, लेस रिजिड होंगे।
और यही अगर अगर आप गैस में जाओगे, इसमें पार्टिकल्स बहुत ही लूजली पैक्ड होते हैं, बहुत दूर, मतलब इस तरह से गैस में यहाँ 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 दूरी ज़्यादा होगी पार्टिकल्स के बीच की। अगर पार्टिकल्स के बीच की दूरी ज़्यादा है तो वो हाईली कंप्रेसिबल होंगे, मतलब उन्हें कंप्रेस करके, जैसे आपको पता होगा सिलेंडर आपके घर में आता है, उसमें गैस को कंप्रेस किया जाता है, एलपीजी कहते हैं ना, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, वहाँ लिक्विफाइड करते हैं जब आप गैस को, को कंप्रेस करते हैं। सीएनजी आपने सुना होगा, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, वहाँ भी गैस को कंप्रेस्ड करा जाता है, मतलब उसे दबाया जाता है, उसके पार्टिकल्स को पास पास लाया जाता है और उन्हें एक ही एक कोई फिक्स्ड आपका कंटेनर होगा उसमें भर दिया जाता है। तो इसलिए कंप्रेसिबिलिटी ज़्यादा होती है, तो मतलब रिजिडिटी बहुत ही कम होगी। अब एग्जाम्पल काफ़ी आसान है। अच्छा, एक और, एक और रह गया इसमें <clears throat> उससे पहले चलो जो एग्जाम्पल कर लेते हैं। एग्जाम्पल सॉलिड में आपको पता होंगे, जो भी आपके आसपास आपको दिख रहा होगा, टेबल, चेयर, ये सॉलिड है, मैं बता चुका हूँ। वाटर, मिल्क, ये सारे आपके लिक्विड हैं, और एयर, ऑक्सीजन, ये सारी गैसेस हैं। एक और चीज़ जो इसमें प्रॉपर्टी रह गई थी वो था डेंसिटी। डेंसिटी आपको पता होगा, डेंसिटी का मतलब होता है density mass upon volume. Mass upon volume को डेंसिटी कहते हैं। कभी कभार डेंसिटी की यूनिट पूछेगा तो डेंसिटी की यूनिट देखो, मास की यूनिट होती है किलोग्राम, तो डेंसिटी की किलोग्राम, नीचे डिवाइड में वॉल्यूम है तो ऊपर आएगा तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब। तो ये होती है डेंसिटी की यूनिट किलोग्राम पर मीटर क्यूब। अब आप यहाँ से समझ सकते हैं कि सॉलिड के जो है कण यानी कि पार्टिकल्स पास पास होते हैं, इंटरमोलिकुलर स्पेस बहुत कम होता है, तो मतलब डेंसिटी ज़्यादा होगी। जितने पार्टिकल्स पास होंगे उतनी ही डेंसिटी ज़्यादा होती है। जैसे कि अगर आपका रूम है, आप अपने रूम में देखें, रूम में जितने पार्टिकल आपके पास पास होंगे, रूम में अगर पार्टिकल आपके पास पास हैं तो <clears throat> आपको यह चीज़ पता है कि डेंसिटी ज़्यादा है। मतलब एक रूम है उसमें अगर 20 स्टूडेंट बैठे हैं तो मतलब उसकी डेंसिटी कुछ होगी, अगर 20 की जगह 25 हो जाएंगे तो डेंसिटी बढ़ जाएगी, अगर 15 हो जाएंगे तो डेंसिटी कम हो जाएगी। मतलब जितना पार्टिकल्स पास पास होंगे डेंसिटी उतना ही ज़्यादा होती है, यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब हम इसी में आगे बढ़ते हैं। मैं डेंसिटी की बात कर रहा था एक्चुअली यहाँ पर, तो डेंसिटी से रिलेटेड एक हम इसमें देख लेते हैं डेंसिटी में क्या-क्या है। तो <clears throat> सॉलिड की डेंसिटी आपको यहाँ से क्लियर हो गया कि सॉलिड की डेंसिटी ज़्यादा होती है, मतलब हर सॉलिड में डेंसिटी ज़्यादा होगी। बट देखो क्वेश्चंस हमेशा एक्सेप्शन से आते हैं आपसे, कभी अगर बहुत ही रेयर चांसेस है, इतना ही बहुत ईजी पेपर बनाएंगे तो पूछ लेंगे कि एक आपको दे देंगे एक कोई सॉलिड पार्टिकल, मान लो चेयर दे दिया या फिर लकड़ी मतलब वुड दे दिया, और एक जगह आपको दे दिया कोई सा भी लिक्विड पानी दे दिया, और एक जगह आपको दे दिया गैस, पूछेंगे किसकी डेंसिटी ज़्यादा है, तो इट, ये कोई इतना टफ नहीं है आपको जो है बता पाना। लेकिन अगर एक्सेप्शन जो होते हैं, अपवाद जो होते हैं, क्वेश्चन वहीं से बनते हैं। अपवाद क्या, देखो हर सॉलिड की डेंसिटी ज़्यादा होती है लिक्विड के कंपैरिजन में, लिक्विड की तुलना में हर सॉलिड, हर ठोस की डेंसिटी यानी कि जो उसका घनत्व होता है वो ज़्यादा होता है। बट एक्सेप्शन है यहाँ पर आइस।
आइस की डेंसिटी लेस होती है एज़ कंपेयर टू वाटर, मतलब आइस का घनत्व, बर्फ़ का घनत्व पानी के घनत्व की तुलना में में जो है आपका कम होता है। इसका कारण है बर्फ़ का आकार। बर्फ़ में जो आपके कण है वो इस तरह से व्यवस्थित होते हैं कि उनके बीच में गैप बढ़ जाता है, इस वजह से बर्फ़ का घनत्व कम होता है पानी की तुलना में। और एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, वाटर का जो घनत्व है, डेंसिटी, वह मैक्सिमम होती है फोर डिग्री सेंटीग्रेड। मतलब एक ग्राफ पूछ सकता है, सबसे ज़्यादा डेंसिटी पानी की जो है कितने पर होती है, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर की डेंसिटी, पानी का घनत्व तो सबसे ज़्यादा होता है। अगर आप ग्राफ में आपको बताता हूँ, यहाँ पर छोटा सा ग्राफ बनाने की कोशिश करता हूँ मैं। जैसे ये अगर मैं ग्राफ बनाऊँगा तो पानी का डेंसिटी क्या है, ये मान लो कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर आइस था, बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, यहाँ पहुँचते फिर डिक्रीज होगा। मतलब इस पॉइंट पर सबसे मैक्सिमम होता है जो कि आपका चार डिग्री सेंटीग्रेड है। तो ये ध्यान रखना है, पूछ सकते हैं कि पानी का घनत्व तो सबसे, या इसमें से किसका घनत्व तो सबसे ज़्यादा है। तो अगर आपका पानी अगर 50 डिग्री सेंटीग्रेड में भी है या 100 डिग्री सेंटीग्रेड में स्टीम भाप भी है, तब भी उसका घनत्व 4 डिग्री सेंटीग्रेड के पानी के घनत्व से कम ही होगा। यानी कि पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, उससे पहले भी कम होता है, उसके बाद भी कम होता है। अगर आपसे बोले 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर घनत्व किसका ज़्यादा है, या अगर आपका 40 डिग्री सेंटीग्रेड कह देंगे तो आप बोलोगे नहीं, 40 डिग्री सेंटीग्रेड वाला जो है उसका घनत्व ज़्यादा, 50 वाले का कम है। लेकिन चार, अगर आपसे 4 डिग्री सेंटीग्रेड और एक 2 डिग्री सेंटीग्रेड में पूछेगा कि 2 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी है और 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी है, किसका घनत्व ज़्यादा है, तो आपको ध्यान रखना है कि 4 डिग्री सेंटीग्रेड वाले का घनत्व ज़्यादा होगा। तो ये आपको अपने दिमाग में रखना है इस चीज़ को। अब हम इसी में आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और। फिजिकल नेचर ऑफ मैटर, ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो सिंपल सी हैं, इसके बारे में एक आधों के बारे में मैं बता भी चुका हूँ कि कोई भी पदार्थ है, पदार्थ किन किन चीज़ों से मिल करके बनता है या उसकी क्या गुण होते हैं। मैटर का मतलब मैं तो ऊपर गलत लिख भी लिखा था तो इसलिए मैं बार बार उसको सही करने की कोशिश करूँगा। मैटर मतलब पदार्थ होता है। तो मैटर आपको पता है कि पार्टिकल से मिलके बने होते हैं, यानी कि कणों से मिलकर के बने होते हैं। पार्टिकल मतलब कण बनाए मैंने, जैसे कोई भी मैटर है बहुत सारे कणों से मिलकर के बना होता है, पार्टिकल से मिलके बना होता है। जो भी पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में स्पेस है, देखो मैंने यहाँ ब्लू ब्लू कर रखा है, ये ये पार्टिकल्स के बीच में एक स्पेस होता है जिसको इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस या अंतर आणविक बल दूरी कहा जाता है। तीसरी चीज़, particles of matter are continuously moving. एक कोई भी मैटर, एक कोई अगर आपका पदार्थ है उसके अंदर जितने भी पार्टिकल हैं वो रैंडम मूवमेंट करते हैं, मतलब उनमें लगातार गति होते रहती, लगातार वो मूव करते रहते हैं। और तीसरी चीज़, particles of matter attract each other. तभी तो पार्टिकल की स्टेबिलिटी बनी रहती है। हर एक मैटर के अंदर, पदार्थ के अंदर जितने भी कण हैं, जितने पार्टिकल हैं, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। अट्रैक्ट करना मतलब दूर नहीं जाते हैं, तभी तो पार्टिकल स्टेबिलिटी होती है, नहीं तो लकड़ी खुद ही टूट जाती है, पानी खुद ही बह करके आधा पानी कहीं आधा कहीं चला जाता, नहीं होता ना। तो particles of matter attract each other मतलब एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जिस वजह से ही मैटर का, पदार्थ का स्थायित्व यानी स्टेबिलिटी बने रहती है। आगे बढ़ते हैं, इसमें कोई मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, यहाँ पर और हो गया था ना कि वॉल्यूम सॉलिड का, सॉलिड का वॉल्यूम जो है कम होता है और डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, और गैस की वॉल्यूम सबसे ज़्यादा और डेंसिटी सबसे कम होती है, but water is exception everywhere, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अब आते हैं change of state of matter. Change of state of matter में अगर हम यहाँ देखेंगे कि क्या होता है, ठीक है, change of state of matter में अगर आप देखेंगे तो <clears throat> matter की अवस्था अभी हमने पढ़ी थी, तीन होती हैं, तीन ही के बारे में पढ़ना हमको, सॉलिड, लिक्विड और गैस, यानी कि ठोस, द्रव और गैस के बारे में पढ़ना है। तो क्या, कैसे परिवर्तित होता है कोई भी पदार्थ ठोस अवस्था से द्रव में, द्रव से गैस में, या वाइस वर्सा, मतलब गैस से द्रव में, द्रव से ठोस में। तो इसमें देखो दो तरीके से हम चेंज कर सकते हैं, या तो टेम्परेचर में चेंज करेंगे या प्रेशर में चेंज करेंगे। मतलब कोई भी अगर पदार्थ किसी भी अवस्था में उसके टेम्परेचर में परिवर्तन कर दें, तापमान में परिवर्तन, टेम्परेचर मतलब तापमान, तापमान में परिवर्तन कर दें, या प्रेशर मतलब दबाव जो हम लगाते हैं, दाब, उसमें परिवर्तन कर दें, तो उसकी अवस्था परिवर्तित हो जाती है। उसी के बारे में हमने पढ़ना कैसे होती है। सबसे पहले आपको पता है कि जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, देखो कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, मैं बार-बार कहने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आ, इसमें अगर आपको कहीं पर लग रहा है कि कोई चीज़ लिखी नहीं है तो मैं जो बोल रहा हूँ उसको भी आप सुनने की कोशिश करें। अगर मैं तेज़ बोलूँगा तो मुझे बता दें, बाद में कमेंट कर दें। जब भी आप देखें कि थोड़ा सा तेज़ हो रहा है तो मैं धीरे करने की कोशिश करूँगा, नहीं तो आपने देखना है कि जो मैं बोल रहा हूँ उसको भी समझना है, उसमें से कुछ चीज़ अगर लग रहा है लिखने की तो लिख लेनी है। चेंज इन टेम्परेचर क्या होता है, जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, तापमान बढ़ाते हैं, मतलब जीरो डिग्री से दो, दो से चार, चार से पाँच, कुछ भी कर रहे हैं आप, तो उसमें क्या होता है, जितने भी कण हैं वो आपस में टकराते हैं। Particles of matter collide with each other, एक दूसरे से आपस में टकराते हैं। जब वो अगर टकरा रहे हैं मतलब उनकी स्पीड, उनकी चाल बढ़ रही है, और चाल बढ़ती है तो कौन सी एनर्जी बढ़ती है किसी पार्टिकल की, काइनेटिक एनर्जी। तो ये ध्यान रखना, टेम्परेचर बढ़ाने पर काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा, काइनेटिक का मतलब गतिज ऊर्जा, तो टेम्परेचर तापमान बढ़ाने पर किसी भी पदार्थ के जो कण हैं उनकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है। तो ये आपने ध्यान रखना है कि कि जो आपका सॉलिड है, सॉलिड में पार्टिकल्स ज़्यादा मूव नहीं करते हैं क्योंकि उनके बीच में स्पेस बहुत कम है, स्पेस जिसके में अगर कम होगा, इंटरमोलिकुलर स्पेस कम होगा, उसके में अट्रैक्शन फोर्स उतना ही ज़्यादा होता है, मतलब पार्टिकल दूर नहीं जाते हैं। पार्टिकल दूर नहीं जाते हैं तो यानी कि स्पीड कम होगी, स्पीड कम होगी तो काइनेटिक एनर्जी। ये मैंने लिखा भी है ब्रैकेट में कि काइनेटिक एनर्जी मिनिमम होती है सॉलिड के लिए और मैक्सिमम होती है गैस में, क्योंकि गैस में पार्टिकल बहुत स्पीड से रैंडमली मूव करते हैं। दूसरी बात, गैस स्टेट में जब कोई पहुंचता है तो उसका टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप पानी की बात करेंगे तो पानी ज़ीरो डिग्री सेंटी, मतलब बर्फ़ ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर है, पानी आपका नॉर्मल बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पर है, और गैस यानी कि स्टीम जब बनता है, भाप जब बनता है, वो सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर है। तो आपको यहाँ पर खुद ही समझ लेना है कि सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर तापमान ज़्यादा है तो काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा ज़्यादा होगी। तो आपको ध्यान रखना है, जब भी आप तापमान बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं, तो काइनेटिक एनर्जी में मतलब काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है और कोई भी पदार्थ सॉलिड अवस्था में है तो लिक्विड में, और लिक्विड में है तो गैस में कन्वर्ट हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। अब आगे देखेंगे, जो अगला टॉपिक है वो है मेल्टिंग पॉइंट। एक एक करके हम यहाँ पर पढ़ेंगे। मेल्टिंग पॉइंट देखो हिंदी में भी लिख दिया मैंने, कुछ चीज़ें कोशिश करी है कि हिंदी में लिख दूँ। गलन बिंदु मतलब मेल्टिंग पॉइंट का मतलब होता है तापमान का आ, वह मान जिस पर सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, उसको मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। ये ध्यान रखना, तापमान का वह मान जिस पर कोई भी सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट, लिक्विड में परिवर्तित हो जाता है, उसे हम कहते हैं गलन बिंदु। तो <clears throat> गलन बिंदु आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे मैं समझाने की कोशिश करूँगा कि मेल्टिंग पॉइंट में होता है कोई भी टेम्परेचर आप लेंगे, एक कोई भी अगर पदार्थ है वो सॉलिड अवस्था में है तो सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होने के लिए कुछ तो टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होगी, कुछ एक मिनिमम टेम्परेचर आपने लाना पड़ेगा जिस पर अवस्था परिवर्तन होगा। उसी मिनिमम टेम्परेचर को जिस पर कोई सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है उसको मेल्टिंग पॉइंट या गलन बिंदु कहते हैं। अब आपसे गलन बिंदु किसी का नहीं पूछेगा कि बताओ अगर कोई अल्कोहल है उसका गलन बिंदु कितना है, या किसी तीसरे का मेल्टिंग पॉइंट, मतलब कोई अल्कोहल में कन्वर्ट हुआ, अल्कोहल सॉलिड स्टेट से लिक्विड में है, तो कोई नहीं पूछेगा कभी। बट वाटर, क्योंकि देखो वाटर एक प्रीसियस जो है मिनरल्स है ह्यूमन के लिए या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए, तो उसके बारे में पता होना चाहिए। पानी का अगर आपसे पूछेगा मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, यानी कि आइस का पूछेगा, क्योंकि अभी तो सॉलिड पर है, सॉलिड जो कन्वर्ट होगा फ्रीजर में आप रखते हैं बर्फ़, उसके बाद जब ला के उसे बाहर रखते हैं वो आपका पिघलती है ना, तो एक मिनिमम टेम्परेचर तो चाहिए होता है। उसी मिनिमम टेम्परेचर को हम दो यूनिट लिखी हैं, अगर सेंटीग्रेड या सेल्सियस में कहेंगे तो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, अगर केल्विन में बदल देंगे तो टू सेवेंटी थ्री पॉइंट वन सिक्स भी लगा लेते हैं, कहीं पर आप नहीं भी लगाएंगे चलेगा, आप सिर्फ टू सेवेंटी थ्री केल्विन भी लिख सकते हैं आंसर में, ध्यान रखना। अब एक चीज़ समझना, अगर आपसे पूछता है SI unit, system of international unit अगर पूछेगा टेम्परेचर की, तो आप केल्विन बोलेंगे, डिग्री सेंटीग्रेड कभी नहीं होता है, ध्यान रखना। फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, एसआई यूनिट, क्योंकि एसआई यूनिट से भी क्वेश्चन बनेगा आपके में। एसआई यूनिट अगर टेम्परेचर की एसआई यूनिट पूछेगा तो आपको टेम्परेचर की एसआई यूनिट केल्विन लिखनी है। Degree centigrade is not SI unit of temperature, तो ध्यान रखना इस बात को। क्लियर हो गया, अंडरस्टूड। तो अब आपको ध्यान रखना है कि the temperature at which a solid melts to form liquid at atmospheric pressure, atmospheric pressure पर कोई भी सॉलिड जब लिक्विड में कन्वर्ट होता है उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट। क्लियर हो गया, ओके। अब देखो एक और मेन चीज़ जो मैं यहाँ पर बता करके कोशिश करूँगा, आज की क्लास को यहाँ पर स्टॉप करने की कोशिश करूँ। अगर मैंने कुछ आपको समझ में नहीं आया तो आप आगे पूछ सकते हैं, आगे हम कोशिश करेंगे कि आपको धीरे धीरे करके सारे ही डाउट क्लियर कराएं, वो भले ही केमिस्ट्री का हो, शुरुआत केमिस्ट्री से करिए, थोड़ा कम पढ़ते हैं केमिस्ट्री सब, और बायो एक इम्पोर्टेंट है जो आपके और एग्जाम में भी काम आ सकता है। यहाँ से रिलेटेड हर एक चीज़ जो हर एग्जाम में भी आएगी वो भी हम यहाँ पर कवर करा देंगे। वन दरोगा तो होगा ही होगा, उसके अलावा फिज़िक्स में भी हम आपको यहाँ पर कराएंगे, बायो भी करवाएंगे, कहीं से लेकर कहीं तक आपको वन दरोगा या उससे रिलेटेड जो भी एग्ज़ाम जहाँ पर साइंस के ये ये चैप्टर आएंगे या इनसे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन बनेगा वो लगभग यहाँ सारा कवर होगा, आप चिंता ना करें, बस बने रहें हमारे संग। एक लास्ट टॉपिक मैं भी कवर कर लेता हूँ, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूज़न, जिसको आप बोलते हो गलन की गुप्त ऊष्मा। देख ध्यान रखना क्या होता क्या है गलन, इसको हम बोलते हैं लेटेंट हीट का मतलब छिपी हुई ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा, ठीक है, छिपी हुई ऊष्मा या गुप्त ऊष्मा उसको बोलते हैं लेटेंट हीट। मतलब जब भी कोई पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तित होता है तो क्या होता है कि एनर्जी यानी कि ऊर्जा बढ़ाने पर भी उसके तापमान में बढ़ोतरी नहीं आती है, उसी ऊष्मा को हम बोलते हैं गुप्त ऊष्मा। गुप्त ऊष्मा का उपयोग क्या होता है, गुप्त ऊष्मा जो भी पदार्थ है उसके बीच में जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, अंतर आणविक बल काम करता है उसको तोड़ने का काम करती है। इसीलिए किसी भी पदार्थ की अवस्था में कोई परि आ, मतलब अवस्था परिवर्तन में तापमान में परिवर्तन नहीं होता है। अब थोड़ा सा ये लैंग्वेज बड़ा ही टफ डिफिकल्ट सी लैंग्वेज लग रही है, उसको ईजी करने की कोशिश करता हूँ। जब बर्फ़ आपका मान लो किसी भी डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो माइनस तीन डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्फ़ जमी है, आपने तापमान बढ़ाया, आपने उसको एनर्जी दी, एनर्जी दी तो वो माइनस तीन से माइनस दो हुआ, माइनस दो से माइनस एक होगा, माइनस एक के बाद ज़ीरो होगा। अब ध्यान रखना ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्फ़ है तो वो ज़ीरो, उसके बाद भी आपने अगर उसको एनर्जी दे रहे हो तो वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से डायरेक्टली एक डिग्री सेंटीग्रेड नहीं पहुंचेगा। पहले वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड बर्फ़ में है, इसी दौरान वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाटर में कन्वर्ट होगा, मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बर्फ़ से जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पानी में कन्वर्ट होता है। आपने तो एनर्जी दी, लेकिन एनर्जी देने पर बर्फ़ सिर्फ और सिर्फ पानी में परिवर्तित हुआ, बर्फ़ का तापमान नहीं बढ़ा। मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से डायरेक्टली जंप करके एक डिग्री नहीं आएगा, पहले जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जो वो बर्फ़ की अवस्था में है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ही वो आपका पानी बनेगा। उसके बाद फिर आप एनर्जी देते रहोगे, फिर तापमान बढ़ेगा। मतलब इस दौरान जब एक एक कोई पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तित होता है तो ऊर्जा देने पर भी उसके तापमान में परिवर्तन नहीं आता है। उसी ऊर्जा को, उसी ऊष्मा को हम बोलते हैं गुप्त ऊष्मा। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं गलन की, तो इसलिए इसको बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ फ्यूज़न। मतलब जब कोई ठोस द्रव में परिवर्तित होता है तो ठोस से द्रव में परिवर्तित करने के लिए जो एक ऊष्मा दी जाती है उसी को हम बोलते हैं गुप्त ऊष्मा। ठीक है, जैसे अब <coughs> sorry, the amount of heat required to change one K G solid to its liquid state at melting point at atmosphere. मतलब मेल्टिंग पॉइंट पर ही, मतलब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, अगर पानी की बात हम अगर हम बर्फ़ की बात कर रहे हैं तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही उसका मेल्टिंग पॉइंट है, मतलब ठोस द्रव में कन्वर्ट होता है। और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ही वो ठोस अवस्था में भी मिलेगा, जीरो डिग्री पर ही आपको द्रव में भी मिलेगा। तो इसका मतलब आपने तो ऊर्जा दी, आपको तो पता है ऊर्जा देने पर तापमान में परिवर्तन आना चाहिए था, लेकिन नहीं आया। इसका मतलब जो ऊर्जा आपने दी है उसने तापमान में परिवर्तन नहीं करा, उसने जो भी पदार्थ है उसके इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस को ब्रेक करने में या उसको ओवरकम करने में जो अंतर आणविक बल है उसके विरुद्ध काम करा, ताकि वह ठोस से द्रव में परिवर्तित हो जाए। क्लियर हो गया? शायद क्लियर हो चुका हो। आ, तो zero degree centigrade energy of water particle is much more than, अच्छा इसी पर क्वेश्चन बनता है, ये ध्यान रखना कि दो स्टेट हैं, एक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्फ़ है, एक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी है। किसकी ऊष्मा ज़्यादा होगी, किसके पास ऊर्जा ज़्यादा होगी? तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पानी के पास ऊर्जा ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड बर्फ़ के पास तो सिर्फ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड जितना टेम्परेचर है उसकी वजह से ऊष्मा है, लेकिन जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पानी के पास जीरो डिग्री सेंटीग्रेड जो टेम्परेचर है उसकी वजह से तो ऊष्मा है ही है, साथ साथ में जो गलन ऊष्मा, जो गुप्त ऊष्मा आपने दी थी, लेटेंट हीट जो दी थी, उसकी वजह से एक एक्स्ट्रा एनर्जी उसके पास आ गई है। तो इस वजह से इसका जो है ऊष्मा ज़्यादा होती है, इसके अंदर एनर्जी ज़्यादा रहती है। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि घर पर कोई मेहमान आया तो एक आप हो, आपकी उम्र मान लो दस साल, आपका एक छोटा भाई आठ साल का है, तो मेहमान आया, उसने सौ सौ रुपये दोनों को दिए। तो मेहमान ने सौ सौ रुपये दोनों को दिए तो दोनों की जो आपका परचेजिंग पावर वो सेम रहेगी ना, क्योंकि सौ रुपये में आप भी उतना सामान लाओगे वो भी उतना लाएगा। लेकिन जब मेहमान आए थे वो बिस्किट खा रहे थे, नमकीन खा रहे थे, थोड़ा बिस्किट नमकीन बच गई, तो उन्होंने छोटे वाले को वो बिस्किट नमकीन एक्स्ट्रा दे दी। अब मतलब छोटे वाले के पास वो बिस्किट नमकीन एक्स्ट्रा आ गई ना, वही क्या है, लेटेंट, छुपी हुई ऊष्मा, जो कि छोटे बच्चे को उनने दिया खुश करने के लिए। दोनों सेम स्टेट पर ही, दोनों को सौ सौ रुपये दिए, लेकिन उसको एक्स्ट्रा बिस्किट वगैरह मिल गए। वही यहाँ पर भी है कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है ना, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि तापमान की वजह से जो ऊष्मा है वो तो बर्फ़ में भी उतनी है, पानी में भी उतनी है, लेकिन पानी को एक एक्स्ट्रा ऊष्मा दी गई है जिसको आप लेटेंट हीट कहते हैं, तो इसलिए पानी के पास ज़्यादा ऊर्जा होगी, यानी कि zero degree centigrade water have more energy than zero degree centigrade ice. Okay, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह जो है चैप्टर अभी आधा मैंने पढ़ा दिया है, पसंद आया होगा। आगे अब इससे रिलेटेड जो भी होगा उसको हम लेकर के आएंगे आप लोगों के सामने नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि वीडियो थोड़ा बड़ी बन जा रही है तो इसलिए इसको हम यहीं पर रोकते हैं। जो भी थोड़ा बचा होगा उसको नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कर देंगे और उम्मीद करते हैं आपको समझ में आएगा। मन लगा करके पढ़ते रहिए। इस दौरान जो भी देश में स्थिति बन रही है इस समय पर, उसमें आप भी जो है सरकार का, लोगों का जो उसके पीछे लगे हुए हैं, जितने भी हमारे यहाँ पर, भले वो हमारे साफ़ सफाई कर्मचारी हों, पुलिस हो, डॉक्टर की टीम हो, हर एक को आप जो है सपोर्ट करिए ताकि एक अच्छा देश, एक अच्छा स्वस्थ यहाँ पर समाज बनाने में हम योगदान कर सकते हैं। यही एक मौका है आपके पास अपनी, अपने आप को एक सच्चा देशभक्त, एक सच्चा नागरिक आप यहाँ पर सिद्ध कर सकते हैं। कोई बॉर्डर में नहीं लड़ना, कोई देश के लिए आपको नारे लगाने की ज़रूरत नहीं, आपको सिर्फ अपने घरों पर रहना है, स्वस्थ रहना है, योगा करें, योग करें, मन को शांत करें और एंजॉय करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।